Students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 32, ठीक है। इंग्लिश सब्जेक्ट की है बेटा, एक तारीख की है यानी कि एक फरवरी की है और एट्थ क्लास के बच्चों के लिए है, जिसमें आज हम अपना इंग्लिश ग्रामर का नेक्स्ट टॉपिक करने जा रहे हैं प्रीपोजिशन, ठीक है, या प्रेपोजिशन भी बोलते हैं इनको बेटा। तो क्या होती है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है और बहुत ही मतलब कि समझ लो तो बहुत आसान है और ना समझ में आए तो बहुत डिफ़िकल्ट भी टॉपिक है ये, ठीक है। तो ध्यान से समझना है इसको। तो चलिए समझते हैं बेटा, और अगर समझा पसंद आए तो प्लीज़ बेटा वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। देखो बेटा, <clears throat> प्रीपोजिशन मीन्स प्लेसिंग बिफोर, ठीक है, यानी कि बेटा क्या है, प्रीपोजिशन किसी की पोजीशन के बारे में बताता है कि कोई भी चीज़ जो है वो कहाँ पर है। प्रीपोजिशन यानी कि जो प्लेस है उसके बारे में बताते हैं, ठीक है। Preposition are usually placed before a noun, ठीक है। अब प्री का मतलब पहले, ठीक है, और पोजीशन यानी कि बेटा नाउन जो होता है उससे पहले ये आती है, ठीक है। प्लेसिंग बिफोर का मतलब यही है कि वो नाउन से पहले लगाई जाती है, ठीक है, या फिर प्रोनाउन से भी। प्रोनाउन क्या है, नाउन के स्थान पर आते हैं, तो नाउन हो या प्रोनाउन हो उनसे पहले आता है, ठीक है। जैसे कि आप कह सकते हो we are, we sit on ground. Ground क्या है बेटा, एक नाम है किसका, ज़मीन का, ठीक है, एक नाम हो गया एक क्षेत्र का जहाँ पर वो बैठे हैं, तो उससे पहले जो आता है वो है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो बेटा, प्रैक्टिस करेंगे इसकी। Let us start by learning preposition of a place. तो सबसे पहले हम किसी स्थान के लिए हम किस तरीके से प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं वो आज जानेंगे। Look at the picture below showing the preposition of a place. तो हमें नीचे देखना है प्लेस के लिए, डिफरेंट डिफरेंट प्लेस के लिए किस तरीके की पोजीशन का प्रयोग किया जाता है प्रीपोजिशन का, वो हम जानेंगे। तो यहाँ पर देखो बेटा, ये एक कार्टून है जो कहाँ पर बैठा हुआ है, एक बॉक्स के ऊपर बैठा हुआ है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ऑन। आप एक चीज़ नोटिस करोगे, मैं बताऊंगी डिफरेंस आएगा जब। ये देखो बेटा, ये इसके अंदर बॉक्स के अंदर घुस के बैठा हुआ है, तो ये क्या है, इन। और ये वाला कार्टून बेटा अब क्या कर रहा है, देखो पहले तो यहाँ पर बैठा था इस बॉक्स पर, लेकिन अब बॉक्स से ऊपर है, यानी कि वो जंप कर रहा है एक तरीके से, ऐसे लगा लो इसके ऊपर हो गया, इससे टच नहीं कर रहा, और ये इसको टच कर रहा था, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ओवर। यहाँ पर कह सकते हैं हम कि ये जंप कर रहा है, किसके, he is jumping over the box, तो जैसे, ठीक है।
फिर यहाँ पर देखो बॉक्स इसके ऊपर है और ये इसके नीचे है, तो अंडर, बॉक्स के नीचे है, जस्ट नीचे है तो अंडर हो जाता है, ठीक है। ध्यान देना बेटा मैं क्या वर्ड बोल रही हूँ। यहाँ पर देखो ये यहाँ पर है और ये यहाँ पर, यानी कि एक दूसरे से बहुत दूर है, तो यानी कि फार। यहाँ पर ये एक दूसरे के पास है, यानी कि नियर है, ठीक है। अब यहाँ देखो बेटा बादल कहाँ पर होते हैं, आकाश में होते हैं, यानी कि बादलों के भी ऊपर है ये, तो अप, ठीक है। यहाँ पर देखो ये पेड़ के नीचे है, डाउन, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, डाउन। उसके बाद बेटा यहाँ पर देखो जो पेड़ है, अब यहाँ पर देखो बेटा ये बिलो है, ठीक है, और ये क्या है, इसके अबव है। अब यहाँ पर ये बिलो और अबव का मीनिंग क्या होता है बेटा, ये बिलो और अबव जो होते हैं वो एक पॉइंट के लिए यूज, यूज होते हैं। जो पक्षी होते हैं बेटा इसके ऊपर से जाते हैं मंडराते हुए, ठीक है, तो इसका मतलब वो क्या, वहाँ पर हम क्या प्रयोग करेंगे, अबव का। और बिलो का क्या करेंगे, जो पेड़ के नीचे से जाते हैं, ठीक है। अ, क्या नाम है, एक अंडर का मतलब क्या है कि एक वहीं पर टिका हुआ है, और ये क्या है जो इसके पास है, मतलब काफ़ी दूर है, इससे टच नहीं कर रहा है और इनके बीच में काफ़ी गैप है, तो वहाँ पर हम बिलो का प्रयोग करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखोगे एक बॉक्स है और बॉक्स के साइड में ये है, तो हम इसको बोल देते हैं कि बॉक्स के नेक्स्ट, यानी कि नेक्स्ट टू बॉक्स, ठीक है। यहाँ पर देखो ये बॉक्स इसके पीछे है, तो इन फ्रंट ऑफ, यानी कि बॉक्स के आगे है, यानी कि इन फ्रंट ऑफ। अब बॉक्स के पीछे होगा तो बिहाइंड, ठीक है, लेकिन इधर भी बॉक्स है और इधर भी बॉक्स है और इसके बीच में ये है तो बिटवीन का प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पर देखो अमंग, यानी कि इतने सारे बेटा ये कार्टून दिखाए गए हैं, उसमें उन सभी में ये ब्लैक कलर का है, तो काफ़ी सारों में जब किसी की बात की जाती है तो अमंग आता है, ठीक है, काफ़ी की बात होती है तो। यहाँ पर देखो बेटा ये इनटू, यानी कि जंप कर रहा है किस में, पानी में, यानी कि मूवमेंट हो रही है, ठीक है। हम यहाँ पर इन the water नहीं बोलेंगे क्योंकि यहाँ पर किसी एक स्टेबल वस्तु की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर मूवमेंट की बात हो रही है कि वो जा रहा है, एक गति हो रही है, मोशन है इसके अंदर, वो जंप कर रहा है इसके अंदर, तो इनटू, ठीक है। और अगर वो जब पानी में जंप नहीं कर रहा, किसी बॉक्स के ऊपर कर रहा है, तो ओवर का प्रयोग होता है, ठीक है। I think आपको समझ आएंगे, प्रैक्टिस से और समझेंगे बेटा यहाँ पर। Now look at the picture below and fill in the blank with the correct preposition, ठीक है। तो देखो बेटा यहाँ पर फर्स्ट जो दिया हुआ है, क्या दे रखा है बेटा, there is a doll dash the sofa. तो डोल देखो कहाँ है बेटा, ये कहाँ पर है, सोफे के ऊपर है, तो there is a doll on the sofa, ठीक है। फिर the dog is dash the table, तो बेटा ये जो डॉग है ये कहाँ है, टेबल के नीचे, जस्ट नीचे है, तो इसलिए dog is under the table. फिर दी लैम्प is, lamp कहाँ पर है, ये रहा लैम्प। लैम्प कहाँ पर है बेटा, सोफे के पीछे है, तो lamp is behind B I B E, lamp is behind the sofa. अब there is a vase dash the bowl, तो वास क्या है बेटा, ये तो रही बॉल और ये रहा वास, ठीक है, यानी कि गमला एक तरीके का, तो सजाने वाला, तो वो कहाँ है, बॉल के पास में है, तो there is a vase near, ठीक है, there is a vase near the bowl. अब यहाँ पर the umbrella is dash the cushion. अब यहाँ पर देखो ये क्या है, कुशन है बेटा, इधर भी कुशन है, उसके बीच में ये है, तो यहाँ पर क्या आएगा, between, umbrella is between the cushion, ठीक है। तो अम्ब्रेला क्या है, कुशन के जो तकिए हैं उनके बीच में है। आप ये समझ रहे हो, प्लेस पोजीशन देखनी है हमें हमें कि कहाँ पर कोई वस्तु है। इधर देखो, the framed picture is dash the sofa, तो ये फ्रेम्ड पिक्चर जो है बेटा वो कहाँ है, अबव, सोफे के ऊपर है, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या लिखाओगे, the frame, the framed picture is above, ठीक है, अबव द सोफा। उसके बाद the bowl is dash arm chair. अब एक चीज़ और ध्यान रखना बेटा, जो देयर इज ए बॉल, देखो बॉल कहाँ पर है बेटा, आर्म चेयर। आर्म चेयर क्यों बोला गया, क्योंकि ये सिंगल चेयर है, सिंगल चेयर और इसके दोनों तरफ क्या है, ये इस तरीके से ये कवर है, पीछे से भी आगे से भी। तो इसके यहाँ पर भी जब भी कोई चीज़ रखी जाएगी तो बेटा वो ऑन नहीं कही जाएगी, ये इन कही जाएगी। तो जो बॉल है वो आर्म चेयर में है, ठीक है, क्योंकि चारों तरफ से उसको घेर रखा है, कवर हो रखी है वो। अगर यहाँ पर इस वाले की बात होती तो हम ऑन कर देते, क्योंकि यहाँ पर एक से अधिक व्यक्ति बैठ सकते हैं, तो यहाँ पर इन की बात नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि अब यहाँ बैठ गए तो वो इस साइड से कवर नहीं है ना इस साइड से, लेकिन ये तीन साइड से कवर है इधर, तो इसलिए यहाँ पर आर्म चेयर जब भी होगी बेटा तो इनका प्रयोग करेंगे, ठीक है। यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, ऑन नहीं करना है। आपको अगर कहना है कि वी सिट, यहाँ पर देखो वी सिट ऑन सोफ़ा, तो ये वाला सोफ़ा इस पर तो ऑन आएगा, लेकिन हम इसकी बात करेंगे तो हम कहेंगे we sit in arm chair, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। Next, there is a window dash the sofa, तो बेटा ये सोफ़ा है इसके पीछे है, तो आप क्या कहोगे, behind, there is a window behind the sofa. फिर there is a lamp dash the sofa and the arm chair, तो लैंप कहाँ पर है बेटा, ये रहा, तो लैंप कहाँ पर है, लैंप इज बिटवीन, इस वाली आर्म चेयर के और इस वाले सोफे के बीच में है, तो बिटवीन।
ठीक है, ई है ये। फिर the robot is dash the bed, तो जो रोबोट है बेटा वो कहाँ है, बेड के ऊपर बैठा हुआ है, तो robot is on the bed. ठीक है, अगर बेटा यहाँ इन दी बेड भी होता है, अगर ये लेटा हुआ होता और ये सोया हुआ होता तो हम इन का प्रयोग करते, लेकिन ये सो नहीं रहा, ये इस पर बैठा है, तो हम क्या कहेंगे, robot is on the bed. ठीक है, समझ रहे हो मैंने किस तरीके से समझाया बेटा। और फिर भी अगर आपको कोई डाउट रह जाए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ओके, इस वीडियो में इतना ही, और अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आई थिंक इसकी प्रीपोजिशन की प्रैक्टिस हम नेक्स्ट वीडियोज़ में भी करने वाले हैं, तो तब तक के लिए आप इनकी प्रैक्टिस करना। फिर भी कोई डाउट आए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, और अगर बेटा आपको समझ आए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। इस वीडियो में इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.